हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? आज हम जा रहे हैं आंवले की एक नई रेसिपी बनाने। तो उसके लिए हम गर्म पानी में आंवलों को डालकर और उन्हें उबाल लेंगे हम। हमें आंवलों को एकदम अच्छी तरह से उबालना है, उसमें कच्चापन नहीं रहना चाहिए। अब हम आंवलों को निकाल लेंगे और निकालने के बाद उसे हम बिया उसमें से एकदम सारे बिये जो होते हैं उन्हें हम अलग कर लेंगे और अलग करने के बाद उन्हें हम एक जार में डालकर पीस लेंगे। हमें इसे एकदम महीन पीसना है। अब हमारा ये पीस चुका है, इसे हम लगा निकाल लेंगे एक कढ़ाई में। सारा निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसे हम चढ़ा देंगे पकने के लिए। तो हम इसे मीडियम आंच में ही पकाएंगे और नहीं तो ये जल जाएगा और फिर इसमें से खुशबू अच्छा नहीं आएगा। तो हमें इसे मीडियम आंच में ही पकाना है, इसे भूनना है हमें। इसका पानी इसका पानी हमें जला देना है। और हम इसमें अब डालेंगे गुड़। तो उसके लिए हमने गुड़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लिया है। हमें अच्छी क्वालिटी का गुड़ लेना है क्योंकि हमें इसे साफ़ करने का कोई वो नहीं मिलेगा, हमें इसे डायरेक्ट उसी में ही डालना है। तो हमें अच्छा ही गुड़ लेना है। तो अब इसमें हम गुड़ डाल देंगे। गुड़ डालने के बाद भी हमें इसे धीमी आंच पे ही पकाना है, वरना गुड़ जल जाएगा। तो गुड़ को भी हमें धीमी आंच पे ही गलाना है इसमें। और यह गुड़ चलाते चलाते एकदम अच्छे से पक भी जाता है और एकदम अच्छे से गल भी जाता है। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे काला नमक और थोड़ा सा स्वाद अनुसार हल्का सा डालेंगे हम इसमें सादा नमक जो हम लोग रोज़ इस्तेमाल करते हैं वो वाला। और फिर इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा सौंठ पाउडर, अदरक का पाउडर सूखा हुआ, और थोड़ा शाइनिंग आने के लिए हम इसमें एक चम्मच भर के डालेंगे घी देसी। इसको हम अच्छी तरह से अब चलाएंगे। देखो घी डालते ही यह हमारा पूरा एकदम से सिमटने लगा है और पूरा कढ़ाई से छूटने लगा है और फिर उसकी चमक भी आने लगी है एकदम। अब इसमें हम डालेंगे आमचूर पाउडर डालेंगे इसमें, ताकि यह एकदम खट्टी मीठी लगने लगे।
और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग। यह हमें एकदम चूरन की तरह फ़ायदा करता है। हाँ, बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है और ये जब खांसी आए या पेट वेट में दर्द हो तब भी हम एक दो इसकी फांकी खा लेंगे तो ये हमारे बहुत ही फ़ायदा करता है। अब इसे हम और एकदम अच्छी तरह से पकने के लिए इसमें हम डालेंगे कॉर्न स्टार्च एक चम्मच और थोड़ा सा पानी डाल के उसका एक घोल बनाएँगे और उसे डालकर इसमें अच्छी तरह से पका लेंगे तो यह और ही अच्छा और ठीक हो जाएगा। अब यह हमारा एकदम अच्छे से ठीक हो चुका है। अब इस स्टेज पे हमारा ये एकदम अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। हमें लेनी है एक थाली, उस पर हम घी लगा देंगे पीछे की तरफ़ से ताकि ये आसानी से हमारा निकल जाए। आप चाहे तो बटर पेपर पे भी इसे बना सकते हैं। अब इस पे हम सारा बैटर लगा देंगे निकाल के और ऊपर से एक पॉल लेंगे और हाथों की सहायता से इसे दबाते हुए, प्रेस करते हुए इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और फिर हम इसे इस तरह से चारों तरफ़ से बराबर करते हुए एक शेप दे देंगे। देखो हमारा इस तरह हो गया है। अब इसे हम पिज़्ज़ा कटर से काट लेंगे। हमें एकदम छोटी छोटी स्लाइस ही काटनी है। वैसे बच्चे कभी भी आंवला खाना पसंद नहीं करते हैं और इसे हम देंगे तो सारे बच्चे भी इसे पसंद करते हैं खाने के लिए, क्योंकि यह खट्टी मीठी होती है, खाने में भी बहुत अच्छी लगती है तो बच्चे भी इसे बहुत पसंद करते हैं। तो हम इसी तरह से सारी स्लाइस को काट लेंगे पूरा। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रखेंगे। देखो हमारा एकदम अच्छे से घी हमने नीचे लगाया था प्लेट में, इसके लिए आसानी से निकलने लगा है। लेकिन हम इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे और एकदम अच्छे से पूरा ठंडा हो जाए तो हम इसे निकालेंगे। निकालने के बाद एक कटोरी में हम लेंगे पाउडर शुगर और उसके अंदर कोट करते हुए इसे हम सारी एक एक स्लाइस को हम पाउडर शुगर में कोट करेंगे पूरा और निकाल निकाल के एक डब्बे में रखते जाएँगे। ये देखो हमारे इस तरह है और ये जब इसमें शक्कर लगी हुई हम खाते हैं तो ये इसका स्वाद और बढ़ जाता है। इस तरह हम इसे पूरा एक डब्बे में रख लेंगे और हम इसे सालों साल खा सकते हैं। ये खाने में बहुत अच्छी लगती है तो आपको।
आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग खाएँ, इंजॉय करें और आप लोग भी बनाएँ इसे और अपने बच्चों को भी दें और साल भर के लिए स्टोर करके रखें। Thanks for watching.